एक पंथ दो काज हो गए मनुवादियों के। इस जजमेंट के आने के बाद से तो जो थोड़ा बहुत फायदा किसी किसी को पहुंच रहा था वो भी बंद हो जाएगा कि ये सीटें चुरा के गायब कहाँ हो गई, आसमान खा गया, जमीन निकल गई, कहाँ गई ये सीटें और इनकी जगह कौन लोग बैठ गए, उन सभी की नौकरियां जानी चाहिए, उन पे मुकदमे दर्ज होने चाहिए एस सी एस टी एक्ट में। और अगर जो लोग इस पद तक पहुंच भी गए, यानी कि स्वयं वो अकेला व्यक्ति क्रीमी लेयर में जाता है, उसका परिवार भी या समाज के उसकी तो बहुत दूर की बात है। रोज़ हम मॉब लिंचिंग देखते हैं, अगर कोई घोड़ी चढ़ जाता है तो उसको खंबे से बांधकर पिटते हुए देखते हैं, कोई पानी बच्चा पी लेता है तो उसकी पिटाई होते हुए हम रोज़ देखते हैं। बाबा साहब की फ़ोटो और भारत का संविधान, और वो खतरे में है, उनके इतने छल कपट की वजह से चले गए थे, वो भी एक झटके में वापस उनसे दूर चले गए। मनुवादी मानसिकता की जो बड़ी पार्टी है आरएसएस सबसे बड़ी, वो उनको मिट्टी में मिला देगी, ये उनको समझ लेना चाहिए। और ये बड़ी बड़ी गलतियां हैं जो आप बता रहे हो, जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी इंश्योर नहीं की गई तो मनुवादी वापस हमारे लोगों को भटका के उनसे छीन लेंगे और उनका वजूद भी नहीं बचेगा। हमारे 132 एमपी हैं, हर बार होते हैं, उनका कोई फायदा ना शेड्यूल कास्ट समाज को होता है ना शेड्यूल ट्राइब को।
और हमारे साथ इसमें बात करने के लिए हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट महमूद प्राचा जी। सर, जिस तरह से एससी और एसटी को जो रिजर्वेशन है उनका, जो साढ़े बाईस परसेंट उनका आरक्षण है, उसको लेकर कोटे में कोटा बनाने के लेकर सुप्रीम कोर्ट के सात जजों के पीठ ने जिस तरह से फैसला दिया है, आप तो कानून के जानकार हैं, उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं इस फैसले को सही नहीं मानता हूँ और इस फैसले से ज़्यादा इस फैसले की मंशा को सही नहीं मानता हूँ। इस फैसले को पढ़ने के बाद मैं इसकी निंदा करने के लिए बाध्य हूँ, क्योंकि ये कानून के हिसाब से ठीक नहीं है, ये भारत के संविधान के हिसाब से ठीक नहीं है और ये सामाजिक ताने बाने को तोड़ने के लिए या तोड़ने की एक तरीके से वजह साबित होगी।
लेकिन वही सुप्रीम कोर्ट जो ताने बाने की आप बात कर रहे हैं, डीवाई चंद्रचूड़ साहब जय भीम के नारे लगाते हैं, बाबा साहब को एकदम आदर्श मानते हैं, उनके विचारों पे चलते हैं, समानता, भाईचारा, करुणा की बात करते हैं, आप कह रहे हैं कि ये फैसला सही नहीं है।
कथनी और करनी में फर्क होता है। ऐसा व्यक्ति अच्छा होता है जो कम बोले और वो पूरा करे। ऐसा व्यक्ति बिल्कुल अच्छा नहीं होता जो बातें तो बड़ी अच्छी अच्छी करे, मीठी मीठी करे और काम उसके खिलाफ करे। बाबा साहब की बात करना और बाबा साहब की बात मान के उस पर काम करना, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्योंकि बाबा साहब की इज्जत S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ के बीच में है, तो और ये देश में अभी भी संविधान लागू है, देश में संख्या का वैल्यू बाकी है, तो दिखावे के लिए सभी लोगों को आज बाबा साहब का नाम लेना पड़ता है, बाबा साहब की फ़ोटो लगानी पड़ती है, जय भीम बोलना पड़ता है। लेकिन मन से जय भीम बोलना और ज़बान से जय भीम बोलने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और वो ऐसी बातें तुरंत साफ पता लग जाती हैं कि हम लोगों ने जैसे चिट्ठी लिखी थी तो चीफ जस्टिस साहब ने, चंद्रचूड़ साहब ने उस चिट्ठी को मानते हुए बाबा साहब की प्रतिमा तो लगा दी सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन बाबा साहब की जो मेहनत थी, जिस जिस सपने को उन्होंने भारतीय संविधान के तौर पे देश को, दुनिया को एक रोल मॉडल के तौर पे पेश किया था, उसकी आत्मा और रूह को पूरा करने में मैं नहीं समझता डी वाई चंद्रचूड़ साहब का कहीं भी कोई भी हाथ रहा। हमारे शेड्यूल कास्ट समाज में से किसी भी जो जो अलग अलग समाज हैं, उसके अंदर जो सब समाज हैं, उसमें से एक समाज को भी क्या फ़ायदा पहुंच पाया है? एक समाज को भी। हाँ, ये तो ज़रूर है कि 50% से ज़्यादा सीटें ज़रूर खाली रहती हैं। किसी भी समाज को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा इससे, ठीक है। तो लेकिन इस जजमेंट के आने के बाद से तो जो थोड़ा बहुत फ़ायदा किसी किसी को पहुंच रहा था वो भी बंद हो जाएगा। ये इस जजमेंट का असर होने वाला है। हाँ, लड़ाई ज़रूर हो गई, दो धड़ों में समाज बढ़ गया, ये इसका जो कहते हैं तुरंत जो है फल तो आ गया है, लेकिन कोई इसका फ़ायदा किसी भी आ, समाज के किसी भी वर्ग को मिल पाएगा इसका मुझे शक ही नहीं है। पूरा यकीन है कि ऐसा कभी नहीं होने जाएगा, बल्कि सब समाजों से उनका हक छीन लिया जाएगा और आपस में लड़ाई भी करा दी जाएगी। तो एक पंथ दो काज हो गए मनुवादियों के लिए। पहले तो जो मनुवादी मानसिकता के लोग हैं, जो भी हैं, उनके लिए तो एनएफएस का जो मतलब है मेरे हिसाब से होता है नेवर फाउंड सूटेबल। वो कभी भी सूटेबल हो ही नहीं सकते किसी काम के लिए भी, जिनकी भी मानसिकता मनुवादी होती। तो वो इंटरव्यू लेने का, एग्ज़ाम लेने का काम करते हैं, तो फिर वो तो सूटेबल है ही नहीं ना इंटरव्यू लेने के लिए, ना एग्ज़ाम लेने के लिए। और इसका रिजल्ट क्या होता है कि जो लोग ऑलवेज फाउंड सूटेबल होने चाहिए वो not found suitable हो जाते हैं। जो इंटरव्यू देने आते हैं वो हमेशा सूटेबल होते हैं, खास तौर पे S C S T O B C के लोग तो hundred out of hundred suitable होते हैं, ऐसा मेरा मानना ही नहीं है, मैं इसे तथ्यात्मक रूप से साबित भी कर सकता हूँ। सूटेबल इसलिए होते हैं क्योंकि वो किसी भी दिन हमारा जो अ, सबसे कमज़ोर भी व्यक्ति होगा वो उनके सबसे ताकतवर व्यक्ति से जो कि सेलेक्ट हुआ होगा उससे कहीं बेहतर होगा, ये मेरा दावा है। वो कभी भी सामने आए तो इसमें हमेशा वो हारेंगे। ये एक बात है, इसीलिए वो नेवर फाउंड सूटेबल होते हैं और हम ऑलवेज फाउंड सूटेबल होते हैं, एक ही है।
सर, जिस
उसके बाद एक और कानून है कि इस बार जो सीटें खाली रह जाएंगी वो अगले साल चली जाएंगी, तो वो भी नहीं होता है। उसके लिए बैकलॉग की लाखों लाखों सीटें पड़ी हुई हैं, लाखों क्या करोड़ों सीटें बैकलॉग की पड़ी हुई हैं। इतने साल गुजर गए आज़ादी के बाद, वो करोड़ों करोड़ों सीटें जो हैं वो चुरा ली गई, छीन ली गई। उस पर तो सुप्रीम कोर्ट की कोई जजमेंट मैंने आज तक नहीं देखी, किसी हाई कोर्ट की जजमेंट नहीं देखी कि ये सीटें चुरा के गायब कहाँ हो गई, आसमान खा गया, ज़मीन निकल गई, कहाँ गई ये सीटें और इनकी जगह कौन लोग बैठ गए। उन सभी की नौकरियां जानी चाहिए, उन पर मुकदमे दर्ज होने चाहिए एस सी एस टी एक्ट में। वो तो कोई, कोई जजमेंट कभी आई नहीं है ना आएगी। एस सी एस टी एक्ट को तो खुद सुप्रीम कोर्ट डाइल्यूट कर रहा है, एक के बाद एक के बाद एक जजमेंट्स आ रही हैं। तो आपने खुद ही बता दिया कि साढ़े बाईस परसेंट तो मुझे बता दीजिए कभी मिला आज तक वो साढ़े बाईस परसेंट कब मिला वो? तो वो खाली पड़ा है, उसको जो लोग डिप्राइव्ड इनको लग भी रहे हैं और असल में भी हैं, सभी डिप्राइव्ड हैं, जो लोग ज़्यादा डिप्राइव्ड हैं जैसे वाल्मीकि समाज को मैं भी मानता हूँ वो ज़्यादा डिप्राइव्ड, तो वो बचा हुआ जो कभी इस्तेमाल ही नहीं होता साढ़े बाईस परसेंट में से या पंद्रह परसेंट में से, वो उनको क्यों नहीं दे दिया जाता? देने का काम नहीं करना है, लड़वाने का काम करना है मनुवादियों को। देना नहीं है, जो ले लेना है और लड़वाना भी है। जिसके पास थोड़ा बहुत चला गया वो भी छीन लेना है, आगे किसी को भी ना मिले ये भी इंश्योर कर लेना है, ये भी सुनिश्चित कर लेना है, और आपस में लड़ाई भी करानी, करा लेनी है। तो एक पंथ तीन काज हो गए, दो भी नहीं। किसी भी प्रकार से किसी भी पद पे और ऊंचे पद पे तो बिल्कुल भी ना जा पाए, उसके लिए क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट एक आया है और कोई वजह नहीं है। क्रीमी लेयर का जो कॉन्सेप्ट है, पहली चीज़ तो ये समझ लेना चाहिए, जिस व्यक्ति ने रिजर्वेशन का लाभ उठा के सबसे ऊंचे पद तक जो पहुंच गया, जैसे राष्ट्रपति कोई बन गया, कोई कैबिनेट सेक्रेटरी बन गया, कोई सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बन गया, कोई प्रधानमंत्री बन गया, मिनिस्टर मिनिस्टर की कोई हैसियत नहीं होती है, मतलब क्रीमी लेयर के बनाने और उसके मानने में। तो उसके अलावा किसी व्यक्ति को अगर क्रीमी लेयर कहा ही नहीं जा सकता, किसी भी व्यक्ति को, वो धोखाधड़ी है। और अगर जो लोग इस पद तक पहुंच भी गए तो वो क्रीमी लेयर में आते हैं, तो वो इंडिविजुअली खुद, यानी कि स्वयं वो अकेला व्यक्ति क्रीमी लेयर में जाता है, उसका परिवार भी या समाज के उसकी तो बहुत दूर की बात है, उसके दूर के रिश्तेदारों की बहुत दूर की बात है, जो उसका स्वयं का परिवार भी होता है ना, वो भी क्रीमी लेयर में नहीं जा पाता है। मैं ऐसे दर्जनों एग्जाम्पल बता दूंगा आपको। अभी एक जज साहब का भी एग्जाम्पल मैं दे सकता हूं आपको। हमारे देश में एक ही जज साहब को, हाई कोर्ट के जज साहब को जेल भेजा गया कंटेम्प्ट के लिए। वो किस समाज से आते थे दुनिया जानती है वो। तो ये तो जज रहने के बाद हालत है हाई कोर्ट के जज, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने वही जाके कोई क्रीमी लेयर में आ सकता है। और जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज साहब हैं उनका परिवार भी अगर वो रिटायर हो जाएं आज तो उनकी क्या दशा होगी सड़क पे। अगर वो कहीं कहीं निकलते हुए थोड़ी मोटी गलती हो गई उनसे तो वो खुद देख लेंगे उस बात को। ये तो अभी वो खुद जज हैं और चीफ जस्टिस बनने वाले हैं, तो तब तक की उनके परिवार की इज्जत है, वरना उनके परिवार का जो हशर एक आम नागरिक का होता है उससे भी बुरा होगा जैसे ही ये पता लगेगा कि वो किस परि-, किस समुदाय से आते हैं। सड़क पे रोज़ हम मॉब लिंचिंग देखते हैं, अगर कोई घोड़ी चढ़ जाता है तो उसको, अ, खंबे से बांधकर पिटते हुए देखते हैं, कोई पानी बच्चा पी लेता है तो उसकी पिटाई होते हुए हम रोज़ देखते हैं।
एक तरफ जाति जनगणना की बात की जा रही है तो दूसरे तरफ विपक्ष का नेता माता प्रसाद पांडे को बनाया जा रहा है। ये बड़ा सवाल है, क्या कहेंगे आप इस पर?
देखिए, ये जो मनुवादी मानसिकता के लोग हैं, इन्होंने, और ये मैं सभी विपक्ष की पार्टियों को इसीलिए ख़ास तौर पे आगाह कर रहा हूँ कि हमारे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब समाज के, ओबीसी समाज के बहुत सारे लोगों को भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस ने बहका कर समाज में ही फूट डालकर, अ, उनको अपनी तरफ आकर्षित कर लिया था। सिर्फ कोई कहीं छोटा मोटा झुंझुना पकड़ा के। तो इस बार क्योंकि विपक्ष की पार्टियों ने बाबा साहब की तस्वीर और बाबा साहब का संविधान खतरे में है ये बोल के जब उन्होंने चुनाव का, का, आ, आंदोलन किया या चुनाव लड़ने के लिए ये दोनों को बड़ा मुद्दा बनाया, बाबा साहब की फ़ोटो और भारत का संविधान, और वो खतरे में है, तो जो लोग भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की तरफ उनके इतने छल कपट की वजह से चले गए थे, वो भी एक झटके में वापस उनसे दूर चले गए। ऐसा लग गया जनता को, ख़ासतौर पे अंबेडकरवादियों को, कि ये फ़ोटो दिल से नहीं दिखा रहे थे और ये संविधान खतरे में है, ये दिल से नहीं बोल रहे थे, तो उनके पास से भी वो छिटक जाएंगे। उनकी जो एग्जिस्टेंस है ना, जो उनका जो एक तरीके से वजूद है, वही खतरे में आ जाएगा जो बाबा साहब की फोटो की वजह से इस बार और संविधान बचाने के नाम पे बचा है। लेकिन अगर वो भी जो बाबा साहब का फोटो का सिर्फ इस्तेमाल करेंगे, उनकी जो संविधान में दी गई इंसाफ और बराबरी का कॉन्सेप्ट है, जिसकी जितनी संख्या उतनी उसकी हिस्सेदारी का कॉन्सेप्ट है, वो पूरा नहीं करेंगे तो वो फिर उसी हाशिए पे पहुंच जाएंगे और मनुवादी मानसिकता की जो बड़ी पार्टी है आरएसएस सबसे बड़ी, वो उनको मिट्टी में मिला देगी। ये उनको समझ लेना चाहिए। और ये बड़ी बड़ी गलतियां हैं जो आप बता रहे हो। कांग्रेस का तो फिर भी थोड़ा बहुत बचाव इसलिए हो रहा है क्योंकि उसके कांग्रेस प्रेसिडेंट इलेक्टेड खड़गे साहब हैं, इसलिए थोड़ा बहुत बचाव होने के चांस हैं। लेकिन अगर हर लेवल पे, हर स्थान पे, हर जगह जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी इंश्योर नहीं की गई तो मनुवादी वापस हमारे लोगों को भटका के उनसे छीन लेंगे और उनका वजूद भी नहीं बचेगा।
लेकिन आप जहां से क्वेश्चन उठा रहे हैं, आंसर दे रहे हैं सर, वो सही नहीं है। जिस तरह से राहुल अखिलेश यादव तभी समझ गए थे जब उनका, जब वो आवाज़ खाली किए और जब वो गौमूत्र और गंगा जल से धुलाया गया था, तभी वो समझ चुके थे। उसके बाद से अगर आप कांग्रेस की बात करेंगे तो कांग्रेस जिसमें चौवन सीट पर आकर समट सिमट चुकी थी, तो उनको लग गया था कि बाबा साहब और इस देश में नब्बे परसेंट आबादी की बात करनी पड़ेगी। लेकिन आज जो सिचुएशन, फिर उन्होंने देश को चुनावी जुमला दिखाया, बाबा साहब का फोटो दिखाया, बाबा साहब के रास्ते पे चलने के लिए सिखाया, लेकिन धरातल पर हो क्या रहा है, क्या अधिकार उनको मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है, इस पर बात की जाए।
नहीं मिल पा रहा, बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है, ना अल्पसंख्यकों को, मुसलमानों को, ना सिखों को, ना क्रिश्चियंस को, ना बौद्ध को, ना शेड्यूल कास्ट को, ना शेड्यूल ट्राइब को, बिल्कुल नहीं मिल पा रहा। इनकी मॉब लिंचिंग हो रही है रोज़, इनके हक अधिकार की हनन हो रहा है रोज़, और पहले से ज़्यादा हो रहा है रोज़। तो और इनकी जो जिम्मेदारी है कि जनता ने तो हालांकि इनकी सरकार बनवाई थी, ये लोग खुद मजबूती से सरकार अपनी नहीं बनवा पाए, अब ये मजबूत विपक्ष हैं, तो अगर इनकी सबसे पहली और सबसे अव्वल जिम्मेदारी ये है कि एससी एसटी और अल्पसंख्यकों को और ओबीसी के जो कमज़ोर लोग हैं उनको रक्षा करने के लिए इनको हर एक के सामने खड़ा होना पड़ेगा ढाल बन के। अगर ये नहीं होंगे तो हमारे लोगों का जो विश्वास इन पे दिखाया है उनको समझ में आ जाएगा कि एक बार फिर हमें धोखा दिया गया है, इससे इन्हें बचना चाहिए। ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी सारी पार्टियां।
उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है और ये सेमीफाइनल माना जा रहा है। 2027 में वहाँ चुनाव है विधानसभा का, उसको फाइनल माना जा रहा है। तो ये जो 10 विधानसभा पर उपचुनाव है, इसको आप कैसे देखते हैं? ये सेमीफाइनल है उत्तर प्रदेश में।
ये देखिए, एक एमएलए का चुनाव जो है ना, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, एमएलए की सीट अगर ये दे भी देंगे उससे कुछ नहीं होने वाला है। हर लेवल पे, अपनी पार्टी में भी, आ, सरकार में जहाँ जहाँ सरकारें हैं, चपड़ासी की नौकरी से लेके और कैबिनेट मिनिस्टर तक और चीफ मिनिस्टर तक, जब तक संख्या के हिसाब से नहीं दिया जाएगा, बिजनेस में, नौकरियों में, पढ़ाई लिखाई में, ज़मीन में, शेयर मार्केट में, उन सब जगहों पे जब तक हिस्सा संख्या के हिसाब से दिया नहीं जाएगा, सिर्फ बात की जाएगी, ये चलने वाला नहीं है। एमपी एमएलए हमारे 132 एमपी हैं, हर बार होते हैं, उनका कोई फ़ायदा ना शेड्यूल कास्ट समाज को होता है ना शेड्यूल ट्राइब को। इन सबसे बेवकूफ़ बनने का समय अब जा चुका है।
चलिए।
अब तो हर एक व्यक्ति के घर में, हर एक व्यक्ति की टेबल पे जब तक कुछ नहीं आएगा संख्या के हिसाब से, जब तक लोग संतुष्ट नहीं होंगे।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।